नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं आपको एक छोटा सा फार्मूला। अक्सर गांव देहात में हमारे जो बुज़ुर्ग लोग थे, इस फार्मूले को firstaid के तौर पर करते थे। अगर किसी को कोई भी गुम चोट लग जाती थी, मांस फट जाता था या कहीं से गिर जाते थे, चोट लग जाती थी, कमर में दर्द, घुटने में दर्द, सूजन आ जाती थी, तो इस फार्मूले को वो अपनाते थे। उसमें क्या करते थे, एक गेहूं की रोटी लेते थे और उसको एक साइड पका लेते थे, यानी कच्ची पक्की, एक साइड पकी हुई एक साइड कच्ची रोटी लेते थे और जिस साइड कच्ची रोटी होती थी उस पर कोई भी सरसों का तेल या फिर जोड़ों के दर्द का कोई भी आयुर्वेदिक तेल लेते थे और उस पर लगाते थे। जैसे हमने इस पर जोड़ों के दर्द का आयुर्वेदिक तेल लिया है और रोटी की कच्ची वाली साइड पर हमने जोड़ों के दर्द का तेल लगा लिया। अब इस पर हमने करना क्या है, हल्दी पाउडर को ब्रुक लेना है। आपको पता होगा हल्दी प्राकृतिक एंटीबायोटिक है, बहुत ही जोड़ों के दर्द में काम करती है। इसके बाद आपको करना क्या है, जहां पर आपको गुम चोट लगी है, मांस फटा हुआ है, घुटने में दर्द रहता हो, घुटने में सूजन हो, कलाई का दर्द हो, कंधे का दर्द हो या फिर आपको कमर में दर्द रहता हो, डिस्क स्लिप हो गई हो, तो आपको करना क्या है, कोई भी जोड़ों का दर्द का तेल लेकर हल्के हाथों से उस पर मसाज करनी है करीब पाँच से सात मिनट। बहुत ही कारगर फार्मूला है। इस फार्मूले को हमारे गांव देहात में अब भी करते हैं। अगर उनको कोई भी छोटी मोटी ऐसी दर्द हो जाती है तो उनको हॉस्पिटल या फिजियोथेरेपी के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो firstaid इस प्रकार से घर पर ही करते थे। और इस फार्मूले को आप भी अपना कर देखिए, बहुत ही कारगर है। अगर आपको नस पे नस चढ़ गई है या कोई Muscles Cramp आ गया है तो आप एक बार इस फार्मूले को ज़रूर अपनाएं, पहले दिन से ही आपको आराम लगेगा। ये देखिए, हमने हल्के हाथों से घुटने पर मसाज कर दी है। उनको घुटने में माताजी को दर्द रहता था और हमारी जो रोटी है वो भी बिल्कुल तैयार हो गई है। ये देखिए, इनको घुटने मोड़ने में भी दिक्कत होती है, बिल्कुल जकड़ गया घुटना। हल्के हाथों से इसको मसाज कर दी है। अब जो हमने रोटी तैयार की है हल्दी वाली, तेल वाली, इसको गुनगुना, हल्का गुनगुना कम गर्म घुटने पर इसको बांध देनी है। आप इसको लगा कर देख सकते हो कि ज़्यादा गर्म तो नहीं है, हल्की गर्म को घुटने पर जहाँ पर दर्द रहता है, मांस फटा हुआ है, गुमचोट है, वही स्थान पर आपको बांध कर ऊपर से गर्म पट्टी या सूती कपड़े के द्वारा इस प्रकार से बांध देंगे। ये करीब शाम को बांध कर सोएंगे तो सुबह खोलनी है और दिन में बांध रहे तो करीब चार से पाँच घंटा इस प्रक्रिया में रोटी को बांधना है। तो आपको फ़ायदा, पहले दिन से आपको फ़ायदा होगा। स्वेलिंग सूजन अगर रहती है तो पहले दिन से आपकी स्वेलिंग उतरनी शुरू हो जाएगी। अगर आपको कमर में दर्द रहता है तो भी आप इस प्रक्रिया को कर सकते हो। कई बार नस पे नस चढ़ जाती है तो भी आप इस प्रक्रिया को कर सकते हैं। नसों में खिंचाव आ जाता है तो भी आप इस प्रक्रिया को कर सकते हैं। ये देखिए, हमने इनको बांध दी है, करीब चार से पाँच घंटे ये बंधी रहेगी, बाद में इसको खोल देंगे। ये प्रक्रिया करीब एक हफ्ता पंद्रह दिन लगातार भी कर सकते हैं, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपको इसमें फ़ायदा ही होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।